नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से malva ki kheti यूट्यूब चैनल पर। किसान साथियों, आप अपने डिवाइस की स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि ये जो गाड़ियां हैं अफीम की फसल की हैं, डोड़ा तोड़ने के बाद अफीम की फसल के अवशेष हैं और इनका निपटारा यदि अच्छी तरह से कर दिया जाए तो आगामी फसल में हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि लगभग 80 से 90 परसेंट जो किसान हैं वह एक ही जगह अफीम की फसल लगाते हैं प्रतिवर्ष। होता क्या है, यदि इन गाड़ियों को यदि हम रोटावेटर करके ज़मीन में मिला देते हैं तो इन पे जो रोगों यानी जो फफूंद के अवशेष हैं वो ज़मीन में मिल जाते हैं और वो वहाँ पर जीवित रहते हैं, जिसके कारण यदि अगले वर्ष हम उसी जगह पर अफीम की फसल बोते हैं तो ये फफूंद फिर से सक्रिय हो जाते हैं और हमारी फसलों में लगने लगते हैं। तो इसलिए हमें इन अवशेषों का निपटारा अच्छी तरह से करना है ताकि आने वाली फसल में हमारा खर्चा जो दवाइयाँ के नाम पर है वो कम से कम हो। तो किसान साथियों, इसके लिए आपको एक भूल कभी नहीं करनी है। यदि आप उसी जगह पर अफीम की फसल लगा रहे हैं तो इनको रोटावेटर करके मिट्टी में ना मिलाएं, क्योंकि इन पे फफूंद जीवित रहेगी और अगले वर्ष आपको अधिक मात्रा में दवाइयों का छिड़काव करना पड़ेगा। आप इनको तोड़कर उखाड़कर इनके बंडल बनाकर दूर कहीं खेतों की मेड़ पर डाल दें जहां पर आप अफीम की फसल नहीं बोते हो, या दूर कहीं गड्ढा खोद के इनको दबा दे तो अन्य फसलों के लिए वहाँ पर खाद बन जाएगी इनकी। या आप जिस खेत में अफीम की बुआई नहीं करते हो वहाँ पर मेड़ पर एक ढेरी लगा दें, बारिश के पानी से वैसे भी ये जल्दी से सड़ जाएगा और फिर खाद बन जाएगा। आप इसे अन्य फसलों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, अफीम की फसल में इस्तेमाल ना करें। तो इस प्रकार से आप अपनी आने वाली फसल में इन अवशेषों का यदि अच्छी तरह से निपटारा कर लेते हैं तो आने वाली फसल में आपको बहुत ही कम दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। और एक बात को आपको ध्यान रखना है कि यदि आप प्रतिवर्ष एक ही जगह अफीम की फसल बो रहे हैं तो हर तीसरे वर्ष आप वहाँ की मिट्टी की जो गहरी जुताई है यदि वो करवा देते हैं तो निश्चित रूप से इसका फ़ायदा भी आपको मिलते हैं, क्योंकि जो कुछ फफूंद ज़मीन में रह जाती है वो जो कीट रह जाते हैं उनके अवशेष बाहर निकल आते हैं, जिसकी वजह से तेज़ धूप के कारण वो समाप्त हो जाते हैं और इस प्रकार आपकी ज़मीन की उपजाऊ क्षमता भी बनी रहती है। साथ ही साथ जो कीट और हानिकारक फफूंद है वो भी तेज़ गर्मी के कारण समाप्त हो जाते हैं और आपकी फसल में जो दवाइयों के नाम पे जो एक्स्ट्रा लागत बढ़ जाती है वो कम हो जाती है। ऐसा नहीं है कि रोग सिर्फ ज़मीन से या कीट सिर्फ ज़मीन से ही आक्रमण करते हैं, ये वातावरण में भी मौजूद होते हैं किसान साथियों, और वातावरण में वायु पानी के द्वारा या कीटों के द्वारा भी फैलाए जाते हैं। तो जितना हो सके हम वहाँ तक हम इसको कम कर सकते हैं। तो इन कृषि अवशेषों से फैलने वाले रोगों और कीटों को हम आसानी से बचा सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखते हुए उम्मीद करता हूँ कि आपको दी हुई जानकारी आपको लाभदायक होगी, चाहे आपका लाइसेंस सीपीएस वाला हो, चाहे आपका लूनी चीरनी वाला लाइसेंस हो, दोनों ही अवस्था में आपको जो अफीम की गाड़ियाँ हैं या अवशेष हैं जो आप देख पा रहे हैं, इनका निपटारा अच्छी तरह से कर पाएंगे। और आग जलाने का काम बिल्कुल ना करें किसान साथियों, क्योंकि उससे मिट्टी भी ख़राब होती है और हमारे जो लाभदायक मित्र फफूंद और जो मित्र कीटाणु वो भी समाप्त हो जाते हैं। तो आप इनमें आग न लगाएं, आप इनका अन्य उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि पशुओं के छप्पर बनाने में भी जो अस्थायी होते हैं उनके लिए भी छाया बनाने के लिए भी आप इनका उपयोग कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ किसान साथियों दी हुई जानकारी आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अन्य किसान भाइयों के हित में से शेयर कीजिएगा। आप किस विषय पे वीडियो चाहते हैं उस विषय को आप कमेंट में मेंशन ज़रूर कीजिएगा। किसान साथियों, किसी भी प्रकार की कोई गलती हो तो अपना छोटा भाई समझ के इसे क्षमा भी कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक ख्याल रखिए आप अपना और अपने पशुधन का। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।